Hello dear students, welcome back to your favourite channel Ujala classes. तो लास्ट class में हमने पढ़ा था taxonomic categories, kingdom, phylum, class, order, family, genus and species. आज के इस वीडियो में हम सारे टेक्सा को डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। So let's start. Taxonomic category का सबसे स्मॉलेस्ट टेक्सा species है। ओके, तो species एक ऐसा ग्रुप है जिसकी वजह से हम दो लिविंग ऑर्गेनिज्म के बीच में डिफरेंस को पता कर सकते हैं। तो इसमें क्या लिखा है, a species is often defined as the largest group of organism in which any two individuals of the appropriate sexes or mating types can produce fertile offspring typically by sexual reproduction. मतलब अगर एक ही species के अगर दो इंडिविजुअल्स हैं तो वो क्या अप, बीच में अपने मेटिंग कर सकते हैं, रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। ओके, और एक फर्टाइल ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस कर सकते हैं बाय सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अगर वो दो अलग-अलग species हैं तो उनमें रिप्रोडक्शन नहीं हो सकता। अगर बाय द चांस अगर किसी में अगर रिप्रोडक्शन होता है तो वो जो ऑफस्प्रिंग रहता है वो सक्सेस नहीं होता। जैसे हिन्नी और म्यूल, खच्चर, वो दोनों अलग-अलग species के और वो ऑफस्प्रिंग है, तो उनमें क्या रहता है, वो इनफर्टाइल ऑफस्प्रिंग रहता है। खच्चर, म्यूल और हिन्नी, ये सब इनफर्टाइल है, मतलब ये जो ये सक्सेस नहीं है, इनके जो ऑफस्प्रिंग है वो एक सक्सेसफुल लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं है। ओके, तो दो अगर एक ही species के अगर दो ऑर्गेनिज्म हैं तो ही वो रिप्रोडक्शन शो कर सकते हैं, अदरवाइज वो नहीं कर सकते हैं। ओके, और ये क्या है, it is the basic unit of classification and a taxonomic rank of an organism as well as a unit of biodiversity. Okay, तो अगर किसी भी ऑर्गेनिज्म में अगर डिफरेंस को पता करना है तो हमें उसका क्या देखना पड़ेगा, species देखना पड़ेगा। अगर जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे मैं हूँ, मैं इंसान हूँ, तो अगर मैं अगर दूसरा इंसान भी अगर देखूँ तो मुझे पता चलेगा कि हाँ ये, ये भी एक इंसान है, वो मेरे ही species का है। ओके, कैसे मैंने पता लगाया कि हाँ दो हाथ हैं, दो पैर हैं, आँख है, नाक है, कान है और सीधे चलती हूँ मैं, और बाकी होमो सैपियंस या फिर बाकी ह्यूमन बीइंग्स भी वो भी सीधे चलते हैं, बिल्कुल मेरी तरह हैं, मतलब वो मेरे ही species के हैं, है ना। तो अब हमारी जो species है उसका क्या नाम है, सैपियंस, होमो सैपियंस। ह्यूमन बीइंग्स का साइंटिफिक नेम है होमो सैपियंस। और ये पहले तो हम सबको पता है कि हम गोरिल्लाज और मंकीज से दोनों से ही अलग हैं। हमारी जो species हैं वो बिल्कुल अलग हैं, मतलब सिर्फ species अलग हैं, बाकी genus हो गया, family, order, class, kingdom, phylum, सब कुछ हमारा सेम है, बस species अलग है, जिसकी वजह से हम अलग-अलग ऑर्गेनिज्म हो गए, है ना। अब हम दो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में डिफरेंस कैसे पता करते हैं उनकी species को देख के, ये तो सबको पता है। To differentiate between different types of living organism, species is used as the principal natural unit of in biology. जैसा कि अभी मैंने बताया है ना, अगर दो ऑर्गेनिज्म है लिविंग ऑर्गेनिज्म, तो हम लोगों को अगर डिफरेंस उसमें देखना है तो सबसे पहले हम उसकी species को देखेंगे, तभी हमें पता चलेगा कि हाँ ये दोनों ही अलग-अलग species हैं। और यहाँ पे क्या लिखा है, living organism of one species to another species are distinguished from each other are based on distinct morphological difference, है ना। अगर बाहर मतलब मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस का क्या मतलब है, बाहरी से अगर वो कैसा दिख रहा है वही देखकर हम एक दूसरे ऑर्गेनिज्म में, अ, पत-, डिफरेंस को पता लगा सकते हैं। सिमिलैरिटीज और डिसिमिलैरिटीज को देखते हुए हम species को पता लगा सकते हैं। तो सबसे पहले एक, अ, एक और एक एग्जांपल लेते हैं डार्विन्स थ्योरी का। ओके, आइए देखते हैं।
species को समझने के लिए डार्विन ने अपनी एक थ्योरी दी थी, जिसमें उन्होंने बताया था कि एक ही तरीके के लिविंग ऑर्गेनिज्म अगर एक ही जगह पर रहते हैं और अचानक से अगर कुछ जियोग्राफिकल कंडीशंस की वजह से सारे एक ही species के लिविंग ऑर्गेनिज्म अलग हो जाते हैं, तो कुछ समय के बाद उनके रहने खाने के अलग-अलग ढंग की वजह से उनके बॉडीज़ में कुछ चेंजेस आ जाती हैं, जिसकी वजह से अब ये एक ही species के लिविंग ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से बिल्कुल अलग हो जाते हैं और दो अलग-अलग species में कन्वर्ट हो जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे फिंचेस दिख रहा है आप लोगों को, फिंचेस एक species है बर्ड्स की, ये एक फिंच है। ओके, ये एक species है। कुछ समय के बाद जैसे ये पांच स्पी-, पांच ही और लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ओके, तो कुछ समय के बाद कुछ भी कंडीशन हो सकती है, जैसे तूफान आया, बारिश हुई, दो अलग-अलग या फिर, अ, किसी और आइलैंड पर माइग्रेट होके चली गई, तो उनके खाने की वजह से, जैसे कि ये एक फिंच है जो कहीं चली गई और वहाँ पे सिर्फ लीव्स ही मिलता है, तो ये सिर्फ लीव्स खाकर ज़िंदा रही, तो इसकी बीक्स क्या हो गई, पतली हो गई। और ये एक ऐसे फिंच है जहाँ पर ये जहाँ पर गई वहाँ पे इंसेक्ट्स मिली, तो इस ये इसकी बीक जो है वो और पतली हो गई। और ये फिंच ऐसी है जिसको खाना ढूँढने के लिए टूल्स का यूज़ करना पड़े, जैसे कांटे हो गए और कुछ भी हो सकता है। तो और बाकी ये एक फिंच है जो यहाँ पे ये ग्रब्स को खाती है। ग्रब्स मतलब हो सकता है लार्वा, जो, जो इंसेक्ट्स की जो फर्स्ट स्टेज होती है उसको कह सकते हैं ग्रब्स। और ये एक फिंच है जिसके जो सिर्फ फ्रूट्स और बर्ड्स को खाती है, कली और फल वगैरह ये सब खाती है। तो इन सब के बीक्स की वजह से, चोंच की वजह से अब ये सारे ही लिविंग ऑर्गेनिज्म एक अलग-अलग species में कन्वर्ट हो गए हैं। ओके,
हमारी नेक्स्ट टैक्सा है genus. genus क्या है? अगर दो क्लोजली रिलेटेड species हैं तो उसको क्या कहेंगे? genus कहेंगे, है ना। It is a taxonomic group including closely related species. जैसा अभी मैंने बताया था ह्यूमन और चिंपैंजी और मंकी गोरिल्ला। जैसे हमारा जो genus है होमो, होमो क्या है? ये genus है, genus है। और ये सैपियंस, सैपियंस ये क्या है भाई? ये हमारा species है, है ना। ये क्या है? ये ह्यूमन बींग्स है, ह्यूमन बींग्स। अब होमो, होमो genus किसका किसका है? मंकी का भी है, मंकी का भी है और, और गोरिल्लास का भी है, है ना। तो हम यहाँ पे ये जो genus है वो दो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म का, दो अलग-अलग species का वो एक ही हो सकता है। मतलब कि क्लोजली रिलेटेड species का ये टेक्सोनॉमिक ग्रुप है। ओके, तो एक एग्जांपल है प्लांट्स, प्लांट्स के लिए। प्लांट्स में क्या होता है, एक जैसे एक, एक genus है, वो क्या है? सोलेनम, सोलेनम प्लांट्स में है ये। एक है सोलेनम नाइग्रम, सोलेनम नाइग्रम, एक है सोलेनम मेलोजेना, मेलोजेना, और एक species है सोलेनम ट्यूबरोसम, ट्यूबरोसम। अब ये सोलेनम नाइग्रम किसके लिए है? काले मिर्च, मकोय के लिए, मकोय, हाँ, इसको लोकल नेम इसका है काली मिर्च। और ये सोलेनम मेलोजेना ये किसके लिए है? ब्रिंजल के लिए है, बैंगन। और ये सोलेनम ट्यूबरोसम किसके लिए है? पोटैटो के लिए है। तो यहाँ पर ये तीन अलग-अलग species हैं, लेकिन इन तीनों species का जो genus है वो एक ही है, वो क्या है? सोलेनम। तो ये तीनों ही, अ, क्लोजली रिलेटेड species हैं, इन सब का genus एक है सोलेनम। ओके, तो यहाँ पे लिखा हुआ है
ओके, तो एक, अ, यहाँ पे genus Solanum nigrum, Solanum nigrum मकोई, इसका कॉमन नेम है काली मिर्च, Solanum melongena brinjal, Solanum tuberosum potato. Okay, अब एनिमल्स में एक बहुत अच्छा, मतलब एकदम बेस्ट एग्जाम्पल है, अ, genus को शो करने के लिए। जैसे एक genus है पैंथेरा, पैंथेरा ये किसमें आता है? एनिमल्स में। वो तो मैंने प्लांट्स में बताया था, यह एनिमल्स में। ये अब यहाँ पे पैंथेरा लियो है एक, एक है पैंथेरा टाइग्रिस और एक है पैंथेरा पार्डस। अब पैंथेरा लियो किसके लिए यूज होता है? लायन। पैंथेरा टाइग्रिस टाइगर के लिए, पैंथेरा पार्डस लेपर्ड के लिए, सॉरी लेपर्ड। तो ये, ये तीन अलग-अलग species हैं, है ना, और लेकिन इनकी जो, अ, genus है वो एक ही है, वो क्या है? पैंथेरा है, है ना। तो हम लोगों को क्या पता चला कि अलग-अलग क्लोजली, क्लोजली रिलेटेड species के अलग-अलग, अ, उसके जो genus होगा वो सेम होगा। ओके, तो यहाँ पे क्या लिखा है, these three organism lion, leopard, tiger, these three organisms are belong to the same genus known as Panthera. Okay, अब यहाँ पे कैट्स की अलग genus है, उसके genus को कहते हैं cats are differ from these above organism as cats are belongs to the genus Felis. Okay, अब ये, ये कैट्स भी, कैट्स इनकी एकदम अलग है, इनसे एकदम अलग ऑर्गेनिज्म है क्योंकि ये genus फेलिस से बिलोंग करती है। ओके, अब कह सकते हैं कि हाँ डॉग्स क्यों नहीं इस family, इस, अ, genus में आता है, क्योंकि डॉग्स जो हैं वो कैनिडी genus में आते हैं, कैनिडी। ओके, तो यहाँ पे कुछ साइंटिफिक नेम दिए हुए हैं जिससे हम अच्छे से समझ में आएगा हम लोगों को। कैट्स, कैट्स का क्या है? फेलिस कैटस। लायन का पैंथेरा लियो, टाइगर का पैंथेरा टाइगर, टाइग्रिस, लेपर्ड का पैंथेरा पार्डस। अब इन तीनों का genus जो वो सेम है, लेकिन species क्या है वो डिफरेंट है, बिल्कुल डिफरेंट है, है ना। अब पढ़ते हैं हम family. Family ये क्या है? It has a group of related genera with still less number of similarities as compare to genus and species. अब ये क्या है, ये तो सबको समझ में आ गया कि ये यहाँ पे species अलग-अलग थी, लेकिन इन सब की जो genus थी वो एक ही थी, वो क्या थी? पैंथेरा थी। अब क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे ढेर सारी अब genus का closely, closely, closely related genus का अब यहाँ पे family आ जाएगा।
जैसे अब एग्जाम्पल लेंगे ये Panthera Panthera leo, Panthera tigris, tigris और पार्डस। अब यहाँ पे जो कैट्स की family रहेगी वो इन्हीं सब की family, लायन की भी family, टाइगर, लेपर्ड और कैट, इन सब की family जो रहेगी अब सेम रहेगी। देखिए, लेकिन इसमें it has a group of related genera, मतलब group of related genera, genus का ग्रुप को क्या कहेंगे, family कहेंगे, लेकिन उनकी जो सिमिलैरिटीज रहेंगी वो बहुत ही कम रहेंगी। ओके, एक, एक एग्जांपल लेते हैं प्लांट्स का। Families are characterized on the basis of both vegetative and reproductive features of plant species. जैसे वहाँ मैंने बताया था सोलेनम, ये क्या है, genus है, यहाँ भी सोलेनम genus है और यहाँ पे सोलेनम ट्यूबरोसम, ये भी, ये, ये सारे genus है, सोलेनम, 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 ये अलग अलग, लेकिन ये सारे के सारे अलग species हैं, लेकिन ये सारे ही अल-, एक ही family से बिलोंग करेंगे, जिसको क्या कहते हैं, सोलिनेसी family. क्या कहते हैं, Solanaceae family. These three different plant species belongs to the same, uh, family known as Solanaceae. Okay, अब यहाँ पे एनिमल्स में ले-, देखते हैं, ये तो हो गई, हो गई बात प्लांट्स की। अब यहाँ पे एनिमल्स देखते हैं। In animals Panthera leo, Panthera tigris, Panthera pardus and Felis catus, जो कि साइंटिफिक नेम है कैट्स का। These four organism belongs to the same family known as Felidae. Okay, Canis lupus dogs का ये क्या है, साइंटिफिक नेम है। अब ये क-, कौन सी family से बिलोंग करता है, कैनिडी family से। डॉग्स की अलग family है, कैट, कैट्स और टाइगर और ये लायन और लेपर्ड, इन, इन चारों की family अलग है और ये डॉग्स की family अलग है, जो कि इसकी family क्या कहते हैं, कैनिडी। इसी में फॉक्स आ जाएँगे, वुल्फ आ जाएँगे, कै-, डॉग्स की ही family है। डॉग्स, ये कैनिस, कैनिडी में कौन कौन आएगा, डॉग्स आ जाएँगे और क्या आएगा, वुल्फ आएगा और क्या आएगा, फॉक्स आएँगे। ओके, ये तीनों किस family में आएँगे, कैनिडी में आएँगे। ओके, अब पढ़ते हैं order. अब order क्या है, family तो सब जान गए। अब क्या है, क्लोजली रिलेटेड, अ, family को क्या कहेंगे, order कहेंगे। ओके, दिस रैंक और टेक्सॉन कंटेन वन और मोर फैमिलीज। हम्म, अब ढेर सारे फैमिलीज हैं तो अब उनके ग्रुप को क्या कहेंगे, family order कहेंगे। Okay, order and other higher taxonomic categories are identified on the basis of aggregates of characters. अब यहाँ पे कैरेक्टर्स और लेस होते जाएँगे। It, it is a higher category from family, family से ये ऊपर है। ओके, हायर कैटेगरी है ना, सबसे स्मॉलेस्ट,
species, genus, family, फिर order है। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल देखते हैं प्लांट्स में। ये देखिए प्लांट्स कॉन्वुलेसी, ये ये किस family में आता है? ये स्वीट, स्वीट पोटैटो की ये का ये order है। और यहाँ पे सोलिनेसी, सोलिनेसी और कॉन्वोल, कॉन्वोलेसी ये दोनों ही अलग-अलग family है, लेकिन इस, इसकी जो order रहेगी वो एक ही रहेगी। उसकी order को क्या कहते हैं? Polemoniales, based on the floral characters. मतलब कि ये जो इसके फ्लावर्स रहेंगे वो सेम रहेंगे, मतलब लगभग सेम रहते हैं, इसकी वजह से इनका जो order है वो सेम रहता है। ओके, ये, ये अलग-अलग दो family हैं, इनकी जो order है वो सेम है, उसको क्या कहते हैं? पॉलीमोनियल्स। ओके, अब एनिमल्स में आ जाते हैं। एनिमल्स में अब यहाँ पे क्या एग्जांपल है? फेलिडी। फेलिडी किसके किसके लिए यूज होता है? Lions, cats, tigers, leopard. Felidae ये इनके family एक है। और यहाँ पे कैनिडी में डॉग्स आ जाते हैं, वुल्फ, वुल्फ और कहते हैं फॉक्स, ये इनकी एक family है। ओके, और यहाँ पे क्या है? हाँ, ये फेलिडी और कैनिडी दोनों अलग-अलग family है, है ना। तो इन दोनों की family अलग-अलग है, लेकिन order सेम है, वो क्या है? कार्निवोरा। दोनों ही family मांस खाते हैं, इसी वजह से ये मतलब ये कार्निवोरस है, तो इसी वजह से इनको एक ही order में रखा गया है। अब यहाँ पे बात आता है, अ, यहाँ पे monkey, gorilla, gibbon and human beings, ये सारे एक ही order में आते हैं। उसका नाम क्या है? प्राइमेटा। हम कौन से order में आते हैं? प्राइमेटा order में आते हैं। Okay, now class. This category, this category includes more than two order. Okay, अब वहाँ पे क्या था? अ, वहाँ पे मोर देन टू family था, और यहाँ पे क्या है? मोर देन टू order है। अब यहाँ पे प्राइमेटा और कार्निवोरा, अब यहाँ पे क्या है? ये प्राइमेटा कौन, इसमें क्या क्या आते हैं? मंकीज आते हैं, gorilla, gibbons and human beings, है ना। और कार्निवोरा में क्या आते हैं? टाइगर्स, लायन, कैट्स, मतलब सब आ जाएँगे, फै-, फेलिडी भी आ जाएँगे, कैनिडी भी आ जाएँगे, सारी फैमिलीज आ जाएँगी यहाँ पे कार्निवोरा में, जो जो कार्निवोरस है, जो जो मांस खाते हैं। अब ये दो अलग-अलग, अ, फैम-, ये दो अलग-अलग अब order हैं, लेकिन इनकी जो class है वो एक ही है, वो क्या है? मैमेलिया। मैमेलिया मतलब ये मैमल्स हैं, इनके पास मेमोरी ग्लैंड्स है। तो अब ये, ये सारे एक ही class में आ जाएँगे और उस class का नाम है Mammalia. Okay, these two orders are belongs to the same class known as Mammalia, mammals. Mammals के लिए यूज होता है मैमेलिया। तो अब इनके पास मेमोरी ग्लैंड्स हैं और क्या है, अब बॉडीज पर हेयर्स हैं, और ये, अ, रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, अपना एग्स नहीं होता है इनके पास, और बहुत सारे। अब आते हैं phylum पर। अब phylum क्या है? This category includes more than one class, like, um, phylum contains animals. मतलब अब यहाँ पे मोर देन वन class, मतलब अब ढेर सारे क्लासेस को मिलाएँगे तो वो एक family आएगा, सॉरी एक phylum आएगा। जैसे एक एग्जांपल है फिशेस, रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस, मैमल्स, ये सारे ही ऑर्गेनिज्म एकदम अलग हैं, इनकी class भी अलग है सारे ऑर्गेनिज्म के। तो के, okay, these all are belongs to the same phylum known as Chordata. Okay, ये सारे ही कॉर्डेटा phylum में आएँगे। क्यों? क्योंकि इनके पास कॉर्डे नोटोकॉर्ड होता है और एक डोर्सल हॉलो न्यूरल सिस्टम होता है। मतलब जन्म के बाद या फिर जन्म से पहले, अ, रीढ़ की हड्डी में एक नोटोकॉर्ड जैसा कुछ पाया जाता है सबके में, फिशेज हो चाहे रेप्टाइल्स हो, एम्फीबियंस हो, मैमल्स हो, सबके में क्या पाया जाता है? नोटोकॉर्ड पाया जाता है। Notochord and a dorsal hollow neural system. Okay, ये पाया जाता है, जिसकी वजह से ये कौन से phylum में आएँगे? कॉर्डेटा phylum में आएँगे। ओके, ये सारे ही लिविंग ऑर्गेनिज्म। अब, अब आ जाती है, ये तो ये बात हो गई कि लिविंग ऑर्गेनिज्म। अब यहाँ पे बात आएगी डिवीजन। डिवीजन पहले ही मैंने बताया है, phylum यूज होता है एनिमल्स के लिए और डिवीजन यूज होता है प्लांट्स के लिए। In plants classes with a few similar characters are assigned to a higher class. अब यहाँ पे डिवीजन में अगर ढेर सारे class के अगर अलग-अलग प्लांट्स ऑर्गेनिज्म हैं और उनके कुछ सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक की वजह से वो एक ही डिवीजन में आएँगे। ओके, अब सबसे बड़ा kingdom हम, अ, सॉरी, अ, सबसे बड़ा, अ, टेक्सा हम डिस्कस करेंगे जिसका नाम है kingdom. All animals belongs to the various phyla are assigned to the highest category called kingdom phylum. सारे के सारे एनिमल्स हो गए वो एक ही phylum में रखे गए हैं जिसका नाम है kingdom एनिमेलिया। और प्लांट्स में क्या है? All plants belonging to various division are assigned to the highest category called kingdom Plantae. अब सारे ही प्लांट्स को एक ही डिवीजन में रखा गया है, मतलब एक ही टेक्सा में रखा गया है जिसको कहते हैं kingdom प्लांटी। मतलब ढेर सारे डिविजन्स को मिलाएँगे तो अब वो क्या बोलेंगे, उसको प्लांटी बोलेंगे। अब यहाँ पे kingdom एनिमेलिया क्या है, एनिमल्स में क्या रहता है, Chordata as well as non Chordata, ये दोनों ही आ जाएँगे। अगर जो एनिमेलिया में क्या आएँगे, जिसके पास नोटोकॉर्ड है भी और जिसके पास नहीं भी है, तो वो आ जाएँगे kingdom एनिमेलिया में। ओके, और kingdom प्लांटी में सारे के सारे प्लांट्स आ जाएँगे। Okay, thank you so much. I hope all you guys are understand. Bye bye.